रेत में गिरी हुई चीनी कोई चींटी तो उठा सकती है पर हाथी नहीं। इसलिए छोटे आदमी को कभी भी छोटा ना समझे। कभी कभी छोटा सा आदमी भी बहुत बड़ा काम कर जाता है। लक्ष्मी की चोरी हो सकती है लेकिन सरस्वती की नहीं। इसलिए अपने बच्चों को धनवान बनाने से पहले शिक्षित और संस्कारी बनाइए। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में। और हमारे जीवन को सबसे अधिक प्रभावित करने वाले बृहस्पति के वृषभ राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में, यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। एक छोटी सी अपील है आपसे कि यह चैनल और इसका हर एपिसोड आपके जीवन में सहजता, सुख, शांति, समृद्धि के लिए हमारा प्रयास है। आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, कमेंट कर, लाइक कर, उत्साहवर्धन करके सहयोग करें। ज्योतिष शास्त्र में गुरु पूर्व जन्म के कर्म, धर्म, दर्शन, ज्ञान और संतान का प्रतिनिधित्व करते हैं। देवगुरु बृहस्पति जब राशि परिवर्तन करते हैं तो इसका असर ज्ञान, संसाधनों में वृद्धि, शिक्षा, संतान, हमारी प्रगति, समृद्धि, संपन्नता, वैवाहिक जीवन, धर्म और पिता पुत्र संबंध, इन सभी पर पड़ता है। बृहस्पति प्रथम, पंचम, नवम और दसम भावों के कारक ग्रह हैं और इन्हीं बृहस्पति ग्रह को महिलाओं के लिए पति का कारक और पुरुषों के लिए धन का कारक माना जाता है। बृहस्पति वृद्धि के कारक है, इसलिए अच्छी या बुरी जो भी घटना हो उसमें इनका योग वृद्धि कारक होगा। अब यही देवगुरु बृहस्पति ग्रह 1 मई 2024 को दोपहर 1 बजे पर कृतिका नक्षत्र के दूसरे चरण में प्रवेश करके वृषभ राशि में आ जाएंगे और 14 मई 2025 तक वृषभ राशि में ही वक्री, मार्गी, अस्त, उदय गति से भ्रमण करते रहेंगे। यही बृहस्पति 3 मई को अस्त होकर के 3 जून को उदय हो जाएंगे और 9 अक्टूबर की दोपहर में वक्री होंगे, जो 4 माह के बाद में 4 फरवरी 2025 की दोपहर तक वक्री रहेंगे। लगभग 12 वर्षों के बाद बृहस्पति पुनः वृषभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं। तो आइए अब जानते हैं बृहस्पति गोचर का प्रभाव आपकी राशि पर। बृहस्पति आपकी राशि से सुख भाव और दाम्पत्य सुख भाव अर्थात फोर्थ हाउस और सेवंथ हाउस के स्वामी हैं, अर्थात दो केंद्रों के स्वामी हैं और आपकी राशि से भाग्य भाव में नाइन्थ हाउस में गोचर वश प्रवेश करेंगे। बृहस्पति के इस राशि परिवर्तन से आपकी राशि फर्स्ट हाउस, पराक्रम भाव अर्थात थर्ड हाउस, शिक्षा और संतान भाव अर्थात फिफ्थ हाउस पर दृष्टिपात होने से प्रभावित होंगे। बृहस्पति जब भी राशि से कोई भी भाव में गोचर करते हैं तो राशि से सेकंड हाउस, fifth house, seventh house, ninth house और इलेवेंथ हाउस में बृहस्पति का गोचर हमेशा शुभ फल प्रदान करता है। तो आप कन्या राशि के लोगों के लिए बृहस्पति का गोचर कई मामलों में बहुत पॉजिटिव रहेगा और कुछ मामलों में आपको चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ सकता है।
आपको इस अवधि में भाग्य का साथ मिलेगा। इस राशि परिवर्तन से आर्थिक उन्नति होने लगेगी या जो भी फाइनेंशियल नीड है वो पूरी होगी। संतान जन्म का अवसर आएगा, स्पेशली पुत्र संतान का जन्म हो सकता है। भाग्य में विशेष उन्नति आपको प्राप्त होगी और आप अपने प्रयासों से मन की कुछ इच्छाओं को यहाँ पर कंप्लीट कर पाएंगे या पूर्ण कर पाएंगे। जो समस्याएं बीते दिनों की है उससे आप परेशान थे, उसमें आप कमी महसूस कर सकते हैं। सरकारी मान सम्मान, प्रमोशन संभव हो सकता है। लगभग हर कार्य में आपको यहाँ पर सक्सेस मिलेगी। भाइयों से सुख सहायता प्राप्त हो सकती है। धार्मिक कार्यों में इंटरेस्ट बढ़ेगा और इस दौरान बड़ी संपत्ति खरीदने के योग बनने वाले हैं, बन सकते हैं। और केवल इतना ही नहीं, यदि आप कोई बढ़िया गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो वह भी इस समय में खरीद सकते हैं। आपके विदेश यात्रा के योग भी बनेंगे। जीवन साथी के साथ में सामंजस्य बहुत अच्छा बैठेगा। लंबी यात्राओं के मध्य आपसी प्रेम, स्नेह, ये सब कुछ बढ़ेगा। आपको 3 मई से लगा करके 3 जून के बीच में जब बृहस्पति अस्त होंगे तब आपके काम में बाधा आएगी और जीवन साथी का इंटरफेरेंस बढ़ेगा। और वर्ष के अंतिम महीनों में जब 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 तक बृहस्पति भाग्य भाव में वक्री रहेंगे, इस समय काल में आपको अपने कामों को करने में बहुत ज़्यादा एफर्ट करने पड़ेंगे। एक से अधिक प्रयासों के बाद ही सफलता के योग बन पाएंगे। इसलिए जो भी मेहनत है उसका पीछा नहीं छोड़ना है। हर हालत में आप अपना कर्म करते रहिए, बार बार कर्म करिए, सफलता आपको मिलेगी जरूर। तो आइए अब बात करें आपके जीवन के बहुत से पहलुओं के बारे में। सबसे पहले बात कर रहे हैं आपकी नौकरी या कार्य व्यवसाय अर्थात आपके कैरियर के बारे में। बृहस्पति के इस गोचर से आपके कैरियर में नए ऑफर मिलेंगे, रुपए पैसा कमाने के नए रास्ते खुलेंगे, अर्थात इनकम के सोर्सेज और आपको मिलेंगे। और कोई बिजनेस में है तो कोई नई शुरुआत करने को मिलेगी। हालांकि अभी आपके पुराने और फंसे हुए कार्यों के पूरा होने में स्पीड आ सकती है। आप एंटीक या एंटीक के क्षेत्र में जो काम करने वाले लोग हैं वो इस समय भारी सफलता प्राप्त करेंगे। और इस समय काल के दौरान आपको एब्रॉड घूमने के या एब्रॉड में आप कामकाज करने के, यात्रा के नए नए रास्ते पता चलेंगे। कुछ बड़े और महत्वपूर्ण लोगों से मिल मुलाकात का सिलसिला शुरू होगा जो आपके जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव लेकर के आएगा। अर्थात एक सक्सेसफुल ग्रुप से आपका सामना होगा, आपकी मीटिंग होगी और आप उसमें शामिल हो जाएंगे। 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 तक जब बृहस्पति वक्री अवस्था में रहेंगे, इस समय काल में आपको अपने कामों को बहुत ज़्यादा मशक्कत से पूरा करना पड़ेगा। अधिक प्रयासों के बाद ही सफलता के योग बन पाएंगे, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
बृहस्पति का यह गोचर कई मामलों में आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। भाग्येश बृहस्पति का दसम भाव में गोचर आकस्मिक या अप्रत्याशित फाइनेंशियल गेन आपको दिलवा सकता है और इस समय काल के दौरान, इस गोचर काल के दौरान बड़ी संपत्ति खरीदने के योग बनेंगे। और केवल इतना ही नहीं, यदि आप कोई शानदार व्हीकल लेना चाहते हैं तो भी इस समय में आप खरीद पाएंगे। और कुछ लोग जमीन, घर या वाहन खरीदने के लिए लोन ले सकते हैं। यह गोचर विदेश यात्रा या विदेश के कामों से लाभ आपको दिलवा सकता है और आप अचानक से अपने घर और संपत्ति संबंधित कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेकर के सबको चौंका सकते हैं। आपके विदेश यात्रा के योग बनेंगे। आप पहले से ही वीज़ा के लिए तैयारी कर चुके हैं तो आपका वीज़ा लग सकता है। आपको अपने प्रयासों में सफलता मिलने लगेगी। जब बृहस्पति वक्री होंगे तब उधार जो पैसा आपने ले रखा है वो वापस चुकाना पड़ सकता है, प्रेशर बढ़ सकता है, अपनी बीमा पॉलिसी पर लोन लेना पड़ सकता है और बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट नुकसानदेह साबित हो सकता है। इसलिए सोच समझ करके इन्वेस्टमेंट करना है। देवगुरु बृहस्पति का नवम भाव में, भाग्य भाव में गोचर धर्म कर्म के मामलों में आपका इंटरेस्ट बढ़ाएगा। आप परिवार के साथ में तीर्थ स्थानों पर जाना पसंद करेंगे। मंदिरों में और तीर्थ स्थानों के दर्शन करना आपको संतुष्टि सुख देगा, एक प्रकार से भाग्य में सहायक हो जाएगा। घर में धाम, धार्मिक कार्य, मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। भाई और संतान पक्ष से आपको सहयोग मिलेगा। आपकी राशि से थर्ड हाउस पर बृहस्पति की दृष्टि भाई बहनों का सुख प्रदान करेगी। दोस्तों से भी आपको लाभ होगा या सर्कल से लाभ होगा। आपकी छोटी छोटी यात्राएं हो या लंबी यात्राएं, आपको सफलता जरूर मिलेगी और आपको उनसे मान सम्मान भी बढ़ेगा। आपकी राशि से थर्ड हाउस पर बृहस्पति की दृष्टि आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगी, सांस को बढ़ाएगी, डेयरिंग को बढ़ाएगी और आप में कम्युनिकेशन स्किल को बहुत ही ज़्यादा फाइन ट्यून कर देगी। आप अपने एफर्ट से मन की कुछ इच्छाओं को यहाँ पर पूर्ण कर सकते हैं या, या ये वो बीते दिनों की जिन समस्याओं से आप बहुत ज़्यादा परेशान रहा करते थे उनमें अब कमी महसूस आपको होगी। बृहस्पति का सप्तमेश होना इस बात का संकेत देता है कि आपका साथी इस अवधि में आपका साथ देगा। जीवन साथी के साथ में बहुत अच्छा सामंजस्य बैठेगा। दोनों साथ मिलकर के यात्रा भी करेंगे। लंबी यात्राओं के मध्य आपसी प्रेम बढ़ेगा। जीवन साथी के माध्यम से लाभ होने के योग बनेंगे या फिर जीवन साथी के परिवार अथवा ससुराल के बहुत अच्छे एफर्ट से या उनके जो बिजनेस सर्कल है उसमें आपकी एंट्री होने से आपका भी मान सम्मान बढ़ेगा, आपका भी सर्कल बहुत वाइड हो जाएगा और उससे आप फायदा कमा पाएंगे। जो लोग प्रेम संबंधों में उनमें प्रगाढ़ता आएगी और आप अपने पार्टनर से बहुत ज़्यादा नज़दीकी महसूस करेंगे, घनिष्ठता महसूस करेंगे। आप उन्हें बहुत प्यार से संभालेंगे और उन्हें यह बहुत पसंद आएगा। इससे आपका प्रेम एक प्रकार से परवान चढ़ेगा।
शादी के लिए अच्छे रिश्ते मिलेंगे, विवाह योग बन सकते हैं। नवविवाहित जो लोग हैं जिनकी शादी या तो हो चुकी है, होने वाली है, उनका अपने जीवन में जो साथ है, उनका जो पार्टनर एक प्रकार से भाग्य लेकर के आएगा, आपका भाग्योदय हो जाएगा। यह समय अवधि उनके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है जो अपने परिवार की मदद से अरेंज मैरिज के लिए जाना चाहते हैं। हायर एजुकेशन के लिए गोचर बहुत पॉजिटिव है, आपको अपने एफर्ट्स में सक्सेस मिलेगी। राशि से पंचम भाव पर भी देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि होने से आपको एजुकेशन के सेक्टर में बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे। आपका मन एक प्रकार से इजीली स्टडी में लगेगा और आपका कंसंट्रेशन बढ़ेगा, ग्रास्पिंग बढ़ेगी, नॉलेज बढ़ेगी, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आप में से वे लोग जो टेक्निकल सेक्टर में, स्पेस टेक्नोलॉजी में, रिसर्च फील्ड में, मेडिकल या नॉन मेडिकल सेक्टर्स में स्टडी कर रहे हैं, उनकी स्थिति बहुत अच्छी होगी। इसके अलावा जो कॉमर्स, इकोनॉमिक्स या मार्केटिंग या टेलीकॉम सेक्टर में कोई कोर्स कर रहे हैं, उनकी स्थिति या उनकी पोजीशन भी बहुत शानदार रहने वाली है। तो एक प्रकार से यहाँ पर आपके एजुकेशन के सेक्टर में आप बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त करेंगे या जो आपकी कामना है वो एक प्रकार से पूर्ण होने वाली है। एक मई 2024 से बृहस्पति आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में आ जाएंगे और आपके जीवन में खड़ी उन अनिश्चितता और समस्याओं से राहत दिलवाएंगे जिनका आप लंबे समय से सामना करते आ रहे हैं। लेकिन जब बृहस्पति वक्री होंगे 9 अक्टूबर से लगा करके 4 फरवरी 2025 तक, तो लीवर से संबंधित या किडनी से संबंधित बीमारी सर्जरी का कारण बन सकती है। संतान उत्पत्ति के बारे में देरी से जो लोग फैसला ले रहे हैं उनको इलाज करवाना पड़ सकता है। आइए अब बात करते हैं बृहस्पति ग्रह के शांति के उपायों की। डायबिटीज अर्थात मधुमेह सीधा संबंध कुंडली में गुरु से माना जाता है। गुरु की पूजा आराधना पेट को प्रभावित करने वाली बीमारियों से राहत दिलवा सकती है। अगर आप गुरु ग्रह के दुष्प्रभाव से पीड़ित हैं तो इन उपायों को अपना करके राहत प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले आपको दशावतार विष्णु कवच धारण करना चाहिए। साथ ही बृहस्पति ग्रह का पिरामिड या नवग्रह दोष नामक जो पिरामिड होता है वो अपने शयन कक्ष में, बेडरूम में रखना है। ये आपकी माइंड, बॉडी और सोल को ट्यून अप करेगा, एक प्रकार से आपको हील करेगा। विष्णु प्रतिमा घर की पूजा में स्थापित करके नित्य उस पर अभिषेक करें और अभिषेक करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का मन ही मन उच्चारण करते रहें या अभिषेक करते समय अगर बोल सकते हैं तो और ज़्यादा बेटर है।
बृहस्पतिवार के दिन अर्थात थर्सडे के दिन आपको केला, गुड़ या चने की दाल या कोई भी पीली वस्तु, पीला फल आप दान कर सकते हैं कोई जरूरतमंद को या आसपास मंदिर में। आप खुद पुरुष सूक्त का विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं या फिर बृहस्पति के एकाक्षरी बीज मंत्र ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। तो ये था बृहस्पति का वृषभ राशि में गोचर फल आपकी राशि के अनुसार। आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने ये राशिफल गोचर फल आपको बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में इस राशिफल को, गोचर फल को और सटीकता से जान सकते हैं, क्योंकि जन्म कुंडली आपकी अपनी है और आपकी अपनी डिटेल से ही बनती है। लेकिन जब जीवन में समस्याएँ ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो, वो डिसीजन आपके कैरियर, आपकी जॉब से संबंधित हो सकता है, आपके विवाह या संतान से संबंधित हो सकता है, कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित हो सकता है, या आपको जॉब करना चाहिए, बिजनेस करना चाहिए, इस संदर्भ में हो सकता है। आपको कौन सा सब्जेक्ट लेकर के स्टडी करनी चाहिए, आपको ये स्टडी अब्रॉड में जाकर के करना ज़्यादा सही रहेगा कि अपने देश में ही आप करें। जो आपकी पेरेंटल प्रॉपर्टी है उसमें आपकी क्या स्थिति रहेगी, आपको खुद को इन्वेस्टमेंट करना है वो किसमें करना चाहिए, ये सभी चीज़ें, ये सभी बातें आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल करती है। तो इनका जब भी डिसीजन लेना हो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में डिसीजन लेना ज़्यादा सही रहेगा। आप कोई भी देश में रहते हो, कोई भी शहर में रहते हो, आपका सिर्फ अपना फ़ोन होना चाहिए। आप टेलीफोनिक कंसल्टेंसी या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अपनी कुंडली पर डिस्कस कर सकते हैं, विचार विमर्श कर सकते हैं, जो आपके मन में जिज्ञासा है उस पर हम बातचीत कर सकते हैं। जो हमारे टीम मेंबर्स हैं वो आपसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट फिक्स करेंगे और बात कराने तक जिम्मेदार बने रहेंगे। आप और मैं ही बात करेंगे, बीच में तीसरा कोई भी नहीं होगा। ऐसी स्थिति में आप अपनी पर्सनल से पर्सनल प्रॉब्लम भी यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं, उसका समाधान ढूंढा जा सकता है। वो समाधान सिर्फ रत्न हो सकता है, कोई मंत्र का जाप हो सकता है, कोई दान हो सकता है, कोई कवच हो सकता है, बहुत सारे उपाय भी हो सकते हैं। वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप क्या करना चाहते हैं। मैं हमेशा कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।